हम स्टूडेंट, आज हम Exercise 4.3 को कंप्लीट सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन है फाइंड द अननोन एंगल। हमने क्या करने हैं, इन जो अननोन एंगल्स हैं उनके हमने फाइंड करके देने हैं। देखें क्वेश्चन नंबर वन का फर्स्ट पार्ट। तो हम स्टूडेंट, आज हम Exercise 4.3 को कंप्लीट सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन है फाइंड द अननोन एंगल। हमने क्या करना है, इन जो अननोन एंगल्स हैं उनके हमने फाइंड करके देने हैं। देखें क्वेश्चन नंबर वन का फर्स्ट पार्ट। देखें क्वेश्चन नंबर वन 4.3 का find the unknown angle in the following figures. अब देखें हमारे पास जो क्वेश्चन नंबर वन है उसमें जो अननोन, अ, हमारे पास एंगल्स हैं, जैसे उसका फा-, क्वेश्चन नंबर वन का फर्स्ट पार्ट देखें, हमारे पास एक्स और वाई क्या है, अननोन्स हैं। हमने इधर एक्स और वाई की क्या करनी है, वैल्यू फाइंड करके देनी है। और हमारे पास, अ, गिवन में क्या है, 118 एंगल एक दिया हुआ है एक साइड का, और, अ, हमारे पास द-, म-, दो पार्ट हैं। ये इन, अ, अ, जो 48 एंगल दिया हुआ है, इनर पार्ट देखें ये क्या है, एक ट्राई एंगल बन रही है, ये हमारे पास ट्राई एंगल है। और 118 दिया हुआ है। ये देखें ना, अगर यहाँ ये मालूम नहीं है साइड, हम क्या कहते हैं इनको नाम दे देते हैं कुछ, ए, एक को ए का नाम दे देते हैं, दूसरी से एंगल ये साइड नहीं मालूम, एंगल नहीं मालूम, बी का नाम दे देते हैं। देखें ये 118 और ए, ये क्या है, एक हाफ सर्कल बन रहा है। हाफ सर्कल मतलब इनका जो एंगल्स हैं, एक लाइन पे जो एंगल बन रहे हैं उनका सम क्या होता है, 180 डिग्री। हाफ स-, कंप्लीट सर्कल 360 होता है, इनका सम क्या हो जाएगा, 180 डिग्री। हम इनको सम ले लें ए प्लस 118, तो हमारे पास ये सम किसके इक्वल हो जाएगा, 180 के इक्वल। इससे क्या होगा, हम ए की वैल्यू फाइंड कर लेंगे इजीली। A plus 118 is equal to 180 degree. 118 plus के राइट साइड पर लेकर जाएं तो हमारे पास क्या हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा, माइनस 118। अब हमारे पास 180 में से माइनस करते हैं 118 तो हमारे पास 62 आंसर आ जाएगा, 62। अब देखें हमारे पास, अ, फा-, अ, जो ट्राई एंगल है उनका सम, एंगल्स का सम, जितने एंगल होते हैं ट्राई एंगल में उनका सम 180 डिग्री के इक्वल होता है। अब देखें अगर हम इधर से बी की वैल्यू फाइंड कर लें, हमारे पास पी की वैल्यू तो एक्स की वैल्यू हम इजीली फाइंड कर सकते हैं। अब हम बी की वैल्यू पहले, सबसे पहले बी की ये, अ, बी और वाई के अल्टरनेट हैं और तो, अम, वाई इक्वल हो जाएगा बी एंगल के इक्वल, तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम बी की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं। इन ट्राई एंगल है, ट्राई एंगल में जितने एंगल होते हैं उनका सम किसके इक्वल होता है, 180 डिग्री। अब देखें ए एंगल है उसका सम हम ले रहे हैं, हमारे पास 180 के इक्वल होता है। तो ट्राई एंगल में तीन एंगल है, एक ए है, ए प्लस ए की वैल्यू दी हुई है हमें, हमने अभी फाइंड किया 62 plus B is equal to 180 degree. इन तीनों का सम ले लिया हमने, ये 180 डिग्री के इक्वल आ गया। अब देखें ए की वैल्यू हमने फाइंड की थी 62 प्लस एंगल बी वैसे plus 48 degree is equal to 180। 62 और प्लस 48 करें तो हमारे पास, हमारे पास ये वन, वन जीरो अब 180 eighty minus one zero ten seventy degree. अब देखें बी सेवेंटी आ गया, तो ये बी और वाई अल्टरनेट एंगल हैं, तो ये आपस में क्या हो जाएंगे, वाई की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास सेवेंटी डिग्री। अब देखें एक्स और बी क्या है, ये हाफ एंगल बन रहा है, ये जो साइड है ये हाफ एंगल बन रहा है, तो इनका सम किसके इक्वल होता है 180 डिग्री। तो हाफ एंगल हम x plus B is equal to 180 degree, इसको 180 डिग्री के इक्वल पुट कर देते हैं। तो हमारे पास ये बी की वैल्यू गिवन है, अभी फाइंड की है हमने 70 डिग्री। अब 70 प्लस का राइट साइड पर ले जाएं तो हमारे पास माइनस का हो जाएगा, x is equal to 180 minus seventy, तो 110 एक्स। देखें अब क्वेश्चन नंबर वन का सेकंड पार्ट देखें, ये जो इक्वल के साइन है तो इसका मतलब होता है कि ये दोनों साइडों की जो लेंथ है वो इक्वल है। अब हमने अननोन एंगल एक्स और वाई फाइंड करके देना है। अब देखें ये जो जिनकी लेंथ इक्वल हो उसे आइसोसेलेस हम ट्राई एंगल कहते थे। तो हम अब ये साइड इक्वल है तो इनके जो अपोजिट एंगल होंगे वो भी इक्वल होंगे, सेम। अब देखिए ये 40 डिग्री है तो, तो ये वर्टिकल एंगल है, तो वर्टिकल ये भी 40 होगा और ये भी अंदर जो होगा ये भी 40 डिग्री, क्योंकि ये वर्टिकल है, इसे कोई नाम दे देते हैं ए का। अब देखें वो अपोजिट वर्टिकल एंगल्स क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। अब ए इज इक्वल टू हमारे पास एंगल ए क्या हो जाएगा 40 डिग्री के, क्योंकि इसकी वजह लिख देते हैं। वजह क्या है, ये अपोजिट वर्टिकल एंगल्स हैं तो ये क्या होंगे आपस में इक्वल होंगे, वर्टिकल एंगल्स हो जाएंगे। अब देखें हमारे पास ये दोनों साइडें क्या है इक्वल हैं, तो इनके अपोजिट जो एंगल हैं वो भी इक्वल होंगे। अगर ये क्या है ये साइड इसके अपोजिट हम इक्वल हैं तो कोई ना ये वाई है तो हम उसके अपोजिट भी दे नाम दे देते हैं, वाई का नाम दे देते हैं, क्योंकि अगर साइड इक्वल हैं तो अपोजिट एंगल भी इक्वल है। तो इन ट्राई एंगल का सम क्या होता है 180 के इक्वल होता है। ट्राई एंगल में जितने एंगल होते हैं उनका सम 180 डिग्री। तो y plus y plus forty degree हमारे पास किसके इक्वल आ जाएगा 180 डिग्री। अब y प्लस वाई क्या हो गया two y plus forty plus का राइट साइड पर ले जाएं तो माइनस का हो जाएगा 180 eighty minus forty, two y is equal to one forty, और टू पे डिवाइड कर दें, टू इधर मल्टीप्लाई हो रहा है तो उधर जाकर क्या हो जाएगा डिवाइड हो जाएगा, तो ये 70 डिग्री के इक्वल आ जाएगा। y की वैल्यू हमारे पास 70 आ जाएगी।
Y is equal to seventy degree. ये हमारे पास y की वैल्यू आ गई सेवेंटी डिग्री। अब देखें दोनों क्योंकि इक्वल हैं तो दोनों y। अब हमने x की वैल्यू फाइंड करनी है। अब देखें जो x है और जो हमारे पास इस साइड को देखें x और जो ये a है ये अल्टरनेट एंगल है, तो अल्टरनेट क्या है, ए एक्स इक्वल हो जाएगा ए के, ए क्या है फोर्टी डिग्री, बिकॉज ये क्या है अल्टरनेट। ये हमारा सेकंड पार्ट कंप्लीट। हमने x और y की वैल्यू फाइंड करनी थी। X की फोर्टी आ गया, y की हमारे पास सेवेंटी डिग्री आ गई। ये हमारे पास आंसर वन का पार्ट थ्री। ये देखें हमारे पास सिक्सटी फोर एक एंगल है, एक वन हंड्रेड एटीन एक्सटर्नल, एक्सटर्नल कहते हैं बाहर वाला। अगर देखें इसको मिला दें तो ये जो पूरी लाइन पे ये जो एंगल बन रहा है इनका सम ये वन एटी डिग्री के इक्वल आ जाएगा। एक लाइन पे जितने एंगल बनते हैं उनका सम क्या होता है वन एटी डिग्री। ये हाफ सर्कल बन गया ऐसे समझें। अगर ये हम पहले यहीं फाइंड कर लेते हैं, इसे ए का नाम दे देते हैं, तो ए प्लस वन हंड्रेड एटीन किसके इक्वल आ जाएगा वन एटी डिग्री। तो ये इजीली हम फाइंड कर सकते हैं ए की वैल्यू। वन हंड्रेड एटीन क्या है हमारे पास, वन हंड्रेड एटीन प्लस का राइट साइड पर ले जाएं, माइनस का हो जाएगा one hundred eighteen minus one hundred eighteen आ जाएगा। माइनस करते हैं इनको, हमारे पास ए की वैल्यू आ जाएगी सिक्सटी टू डिग्री। अब देखें ए हमारे पास सिक्सटी टू है। अब एक्स जो है वो एक्सटर्नल एंगल है, एक्स को देखें एक्सटर्नल, हमने एक प्रॉपर्टी है कि एक्सटर्नल एंगल क्या होता है, sum of internal two opposite two angle के इक्वल होता है। सम ऑफ जो इंटरनल एंगल होता है अपोजिट उनके सम के इक्वल होता है एक्सटर्नल एंगल। लिख लेते हैं इसकी property, external angle is equal to sum of two opposite internal angle. तो एक्सटर्नल एंगल हमारे पास क्या है, एक्स है। एक्सटर्नल एंगल क्या है हमारे पास, एक्स। अब देखें इसके अपोजिट जो दो एंगल है वो वन एंगल क्या है सिक्सटी टू है, सेकंड क्या है सिक्सटी फोर, तो इनको सम कर देना है वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स। तो x की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स।
एक्स की वैल्यू भी हमने फाइंड कर ली है। हमारे पास हमने एक्स की वैल्यू फाइंड करनी थी, ये हमारे पास आ पार्ट फोर, इसको आपने गौर से देखना है। देखें ये दो लाइन से इसका मतलब क्या होता है, इक्वल है ये साइड। अगर ये साइड इक्वल है तो इनके जो अपोजिट एंगल होते हैं वो भी क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। अब अगर ये परपेंडिकुलर 90 डिग्री है तो इसके अपोजिट हम कोई नाम दे देते हैं ए का, तो ये भी एंगल ए होगा। तो ए, ये तीन एंगल है, तीन एंगल का सम हमने पढ़ा हुआ है ट्राई एंगल में 180 डिग्री के इक्वल होता है। हम पहले ए की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं, A plus A plus 90 degree, ये परपेंडिकुलर है तो 90 डिग्री है, तो इज इक्वल टू 180। अब 90 प्लस का दूसरी तरफ ले जाएं माइनस का हो जाएगा, और ए प्लस ए क्या हो जाएगा हमारे पास टू ए, वन एटी ये प्लस का हो जाएगा इज इक्वल टू 180। अब ये प्लस क्या है तो उधर ले जाएं one eight hundred eighty minus ninety, तो ये क्या हो जाएगा 90 डिग्री के, ये टू मल्टीप्लाई हो रहा है राइट साइड पर डिवाइड हो जाएगा, तो ये 45 डिग्री के इक्वल। तो ए की वैल्यू 45 है, ये भी 45 हो जाएगा और दूसरा वो भी 45। हमने इधर x की वैल्यू फाइंड करके देनी है, जो अननोन एंगल है वो हमारे पास क्या है, x है। अभी हमने पढ़ा है कि ये देखें ये दो एंगल हैं x और 28, अपोजिट एंगल्स हमने पढ़ा है कि sum of two opposite internal angle किसके इक्वल होता है, एक्सटर्नल एंगल के इक्वल। ए क्या है हमारे पास एक्सटर्नल और एक्स और 28 क्या इंटरनल एंगल है, sum of the external angle is equal to हमारे पास exterior angle is equal to sum of two opposite internal angle. अब देखें हमारे पास जो एक्सटीरियर एंगल है वो 45 है और जो इंटरनल एंगल है वो एक्स प्लस 28 हो जाएगा। 45 is equal to X plus 28। अब 28 इधर प्लस का लेफ्ट साइड पर ले जाएं तो ये माइनस का हो जाएगा, 45 माइनस 28, तो x is equal to हमारे पास 48, 45 माइनस 28 कर देंगे, हमारे पास 17 डिग्री, x की वैल्यू क्या आ जाएगी 17। ये हमारे पास आंसर है। अब देखें हम पांचवें पार्ट की तरफ चलते हैं। हमारे पास दो, दो ट्राई एंगल हैं, बड़ा आसान क्वेश्चन है। इसमें दो ट्राई एंगल बने हुए हैं। ये इस लाइन का मतलब होता है कि ये साइड है दोनों क्या है इक्वल हैं, और ये डबल लाइन का मतलब है ये साइड्स भी दोनों क्या हैं आपस में इक्वल हैं। अगर ये दोनों साइड इक्वल हैं तो इनके जो ये वाली जो लेंथ है ये 90 डिग्री है, ये इस साइड पे भी 90। अगर ये साइड्स मतलब इक्वल हैं इनकी तो इनके दरमियान जो एंगल्स होंगे वो सब चीज़ें क्या होंगी, एक जैसी होंगी। अगर ये 27 एंगल है तो ये भी इस साइड पे भी क्या होगा, एंगल 27 होगा। अब देखिए हमने x की वैल्यू इसमें फाइंड करनी है, तो हमने पढ़ा हुआ है ट्राई एंगल के तीनों एंगल का सम क्या होता है, 180 डिग्री। अगर हमारे पास एक क्या है x प्लस 27, एक क्या है 90 डिग्री, इनको सम कर दें, द सम ऑफ सम करेंगे x plus 27 plus 90 degree is equal to 180 degree. ये हमारे पास 90 डिग्री है परपेंडिकुलर हो तो। अब देखें 27 प्लस 90 करते हैं, ये लेफ़्ट साइड पर प्लस के हैं, राइट साइड पर लेके जाएंगे, इनको पहले प्लस करते हैं। 117 is equal to 180, 117 plus का है, राइट साइड पर लेकर जाएं तो हमारे पास माइनस का हो जाएगा। 180 माइनस 117 कर देंगे, 63 डिग्री। ये आंसर आ गया हमारे पास, x की वैल्यू आ जाएगी 6। देखें क्वेश्चन नंबर 6, हमारे पास तीन एंगल गिवन है, two x plus sixty, two x plus thirty, two x. इनका सम, थ्री एंगल्स का सम हमने पढ़ा हुआ क्या है, 180 डिग्री के इक्वल होता है। हम इनको सम कर लेते हैं, इनका सम को 180 डिग्री के इक्वल पुट कर देते हैं। देखें two x plus sixty plus two x plus thirty plus two x is equal to 180। अब two x plus two x plus two x कितना हो गया हमारे पास, ये सिक्स एक्स हो जाएगा। हमने एक्स की वैल्यू फाइंड करके देनी है, ये हमारे पास सिक्स एक्स हो जाएगा। Sixty plus thirty plus is equal to ninety is equal to 180। अब 90 प्लस का राइट साइड पर लेकर जाएं तो हमारे पास क्या हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा। 90 इधर प्लस का तो राइट साइड पर ले जाएं, हमारे पास माइनस का हो जाएगा। 180 माइनस 90, ये हमारे पास 90 आ जाएगा। 6 इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, उधर जाकर डिवाइड हो जाएगा। 90 डिवाइडेड बाय 6 हमारे पास ये 15 आंसर आ जाएगा। X is equal to 15 degree, ये हमारे पास आंसर है। ये आ गया। तो हमने तीनों एंगल को बारी बारी फाइंड करना है। हम कैसे फाइंड करेंगे, x की वैल्यू क्या करेंगे, इनमें एंगल में बारी बारी पुट कर देंगे। टू एक्स प्लस सिक्सटी है, इधर x की जगह पर हमने क्या कर देना है, ये पुट कर देना है। हमारे पास x की जगह 15 पुट कर दें तो ये टू मल्टीप्लाई फिफ्टीन हमारे पास क्या हो जाएगा, thirty, thirty plus sixty ninety degree, ये 90 आ गया हमारे पास। अब हम इसको फाइंड कर लेते हैं, two x plus thirty, two x plus thirty degree. X की जगह पर हम वैल्यू पुट कर देते हैं, एक्स की जगह पर फिफ्टीन पुट कर देंगे प्लस थर्टी, ये हमारे पास थर्टी हो जाएगा, thirty plus thirty sixty degree answer, ये हमारे पास सिक्सटी आ गया एंगल। अब देखें ये टू एक्स है, टू एक्स, एक्स की जगह पर हम वैल्यू पुट कर देते हैं, हमारे पास एक्स की जगह पर फिफ्टीन वैल्यू है, एक्स की वैल्यू फिफ्टीन पुट कर दें तो ये थर्टी आ जाएगा हमारे पास। हमारे पास दोनों, तीनों एंगल आ गए, एक थर्टी आ गया, एक सिक्सटी, एक नाइन्टी डिग्री, ये हमारा आंसर है।